Welcome back friend on my YouTube channel chemistry sir Anish Kumar Azad. और आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे रेलवे का स्पेशली जो है पारामेडिकल पारामेडिकल जो पोस्ट है उसमें सुपर से भी ऊपर पोस्ट अगर कह सकें तो इसमें कोई गलती नहीं होगी। वो Health and Malaria Inspector हो गया, स्टाफ नर्स, फार्मासिस्ट, बहुत से पारामेडिकल के पोस्ट होते हैं। तो यहाँ इस सेशन में हम लोग चर्चा करेंगे कि जो पारामेडिकल का जो महत्वपूर्ण पोस्ट है, चाहे Health and Malaria Inspector हो, चाहे पारामेडिकल जितने भी पोस्ट हो, वो ग्रुप सी और डी के हो, ठीक है, उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे कि कुछ लेटर है, उस लेटर का जिक्र करेंगे हम लोग कि लेटर में क्या कह रहा है। साथ ही साथ जो है ये सेशन जो होगा स्पेशली वो सारे कैंडिडेट जो अभी जॉब कर रहे हैं, जो जॉब कर रहे हैं रेलवे में कॉन्ट्रेक्चुअल, और उनको जो है टर्मिनेट करने का, ठीक है, टर्मिनेशन का लेटर जो आया हुआ है उसके अगेंस्ट में ये वीडियो है। मतलब कि जो कैंडिडेट जॉब कर रहे हैं, ठीक है, कोविड नाइन्टीन का दौर है, तो निश्चित रूप से कोविड नाइन्टीन का दौर है और इसमें जो है अभी देश में स्थिति भी ठीक ठाक नहीं है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इस कंडीशन में भी कैंडिडेट को टर्मिनेट कर दिया जा रहा है। इसके, इसका जो है मैं अपने चैनल के माध्यम से विरोध करता हूं और मैं भारतीय रेलवे भारत सरकार से ये मांग करता हूं कि जितने भी कैंडिडेट को टर्मिनेशन का जो लेटर दिया जा रहा है उसको एक्सटेंशन किया जाए। अब इसके लिए तर्क क्या है, सारे तर्क पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो आप थंबनेल देख रहे हैं, थंबनेल में railway health and malaria inspector, pharmacist, staff nurse, all paramedical post का जिक्र है, कोविड नाइन्टीन को लेकर सर्विस एक्सटेंशन, ठीक है। तो देखते हैं लेटर बाय लेटर इसको देखने का कोशिश करते हैं। तो एक लेटर जो है एक जुलाई 2020 का था, government of India ministry of railway railway board की तरफ से, और इसमें जो है engagement of retired paramedical staff in group C and hiring of paramedical staff in group C on contract basis के रिगार्डिंग ये आपका एक लेटर था। और उसमें ये लेटर में जिक्र किया गया था कि आपको जो है अवधि जो है आपका रहेगा वो रहेगा इकतीस ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है, for engineering retired and paramedical staff only, ठीक है। तो उसके ये अवधि था कितना तक जो है आपको रखा जाएगा। तो ये आप लेटर निश्चित रूप से आप देखे भी होंगे, लेटर जो है आप एक जुलाई 2020 को निकला हुआ था ये। तो एक बात है, ये आपको जनरल मैनेजर, ठीक है, all zonal railway production unit core Allahabad metro railway Kolkata का ये लेटर है। इसके बाद एक और लेटर का जिक्र करें, इसमें कोविड नाइन्टीन का जिक्र किया गया है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, एक और लेटर है उसके बारे में फिर मैं बताता हूँ कि क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। आगे एक लेटर है, थोड़ा सा धुंधला आपको दिखेगा, वो बाईस ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब बाईस दिसंबर 2020 को आई है, government of India ministry of railway railway board की तरफ से। और इसमें जो है क्या कहा गया है, re engagement of retired railway employ in exigency of services, ठीक है, उसके बारे में जिक्र किया गया है। तो यहाँ पर निश्चित रूप से आप देखेंगे कि कैसे इसमें भी जो है आपका टर्मिनेशन का जो लेटर है उसके रिगार्डिंग ये भी बना हुआ है कि आपका पैरामेडिकल कैटेगरी जो है has been allowed up to thirty one twelve twenty twenty vide railway board letter number दिया हुआ है वन सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी, जो मैं पहले लेटर दिखाया था उसके रिगार्डिंग। तो स्पष्ट रूप से सीधा अगर शब्दों में मैं बोलूं अपने सारी बातों को, तो रेलवे के तरफ से जो पैरामेडिकल स्टाफ होते हैं ग्रुप सी और डी को, उनके लिए जो है कॉन्ट्रेक्चुअल बहाली निकलती है। इसके बाद क्या होता है कि चूंकि कोविड नाइन्टीन को देखते हुए निकलती है, एक समय के बाद मतलब एक समय सीमा दी गई है कि 31 दिसंबर तक थर्टी फर्स्ट ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी को जो है आपका टर्मिनेट कर दिया जाएगा, वहाँ तक ही आप सर्विस दे सकते हैं, इससे आगे जो है आप सर्विस नहीं दे सकते हैं। तो इसका जो है निश्चित रूप से विरोध होना चाहिए, चूँकि आप देख रहे हैं कि देश में किस तरह से कोविड नाइन्टीन का प्रकोप जो है अभी कम नहीं हुआ है, थमा नहीं है। एक बात, दूसरी बात ये भी कह सकते हैं कि जब डॉक्टर का जब डॉक्टर का साथ में बहाली हुआ, उनको जो है एक्सटेंड कर दिया गया है। डॉक्टर की जो बहाली हुई उनका जो है जो टर्म ऑफ एंडिंग कहें या टर्मिनेशन जो होना चाहिए था 31 दिसंबर 2020 को, उनको बढ़ाकर जो है मैं भी मुझे ऐसा सूचना मिल रही है कि 30 जून 2021 तक कर दिया गया है। तो निश्चित रूप से जब डॉक्टर को आप रख रहे हैं, एक एक्चुअल में डॉक्टर के साथ साथ पैरामेडिकल स्टाफ, स्पेशली जो है staff nurse, health and malaria inspector, pharmacist, laboratory technician, जितने भी पैरामेडिकल स्टाफ हैं जो ग्रुप सी और ग्रुप डी के हैं, उनका बहुत बड़ा भूमिका होता है। इससे हम लोग गुजेर नहीं कर सकते हैं, उनकी भूमिका को नज़रअंदाज जो है हम लोग नहीं कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से सारे कैंडिडेट को भी एक्टिव होना होगा, जो अभी जॉब कर रहे हैं वो भी, और साथ ही साथ जो है जो कैंडिडेट जॉब नहीं कर रहे हैं, जिनके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, मतलब कि जो फॉर्म भर सकते हैं रेलवे का हेल्थ एंड Malaria Inspector का, निश्चित रूप से सारे कैंडिडेट को एकजुट होकर सपोर्ट करना चाहिए। जो कैंडिडेट अभी जॉब में है कॉन्ट्रेक्चुअल और उनका जो है टर्मिनेट होना है उनको थर्टी फर्स्ट ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी, मतलब इकतीस दिसंबर 2020 को जिनका टर्मिनेट होना है, उसके लिए सारे कैंडिडेट को एक साथ जो है सपोर्ट करना है कि नहीं इनका जो है टर्मिनेशन बढ़ना चाहिए। ये आपके दिमाग में नहीं होनी चाहिए कि आप जो है अभी जॉब में नहीं है, दूसरे कैंडिडेट जॉब में है तो मैं क्यों सपोर्ट करूं, ऐसा बात नहीं होनी चाहिए। चूँकि आपके पास क्वालिफिकेशन है और आपके पास जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को आप फुलफिल कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से आपका भी जॉब लगेगा। आप भी अगर कॉन्ट्रेक्चुअल में आएगा, जब वैकेंसी निकलेगी कॉन्ट्रेक्चुअल में, तो आप भी जब भरिएगा तो हो सकता है कि आपको भी तीन महीना दो महीने के बाद निकाल देगा, तो आपको भी बहुत बुरा लगेगा कि देखिए एक साथ जब बहाली हुई डॉक्टर की और उनका जो है टर्मिनेशन जो है बढ़ गया, छः माह बढ़ा दिया गया, तो क्यों नहीं पैरामेडिकल का स्टाफ को, जो कि डॉक्टर से बहुत बड़ा भूमिका होती है, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि डॉक्टर से इनकी कम भूमिका है, लेकिन उससे बड़ा भूमिका है, ये जान लीजिए। पैरामेडिकल स्टाफ का जो है बहुत बड़ा भूमिका होती है। तो निश्चित रूप से सारे कैंडिडेट ऑल ओवर इंडिया के जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो जॉब में है या जॉब में नहीं है, जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं रेलवे का Health एंड Malaria Inspector का, फार्मासिस्ट का, स्टाफ नर्स का, जितने भी ग्रुप सी और डी का पैरामेडिकल पोस्ट है, वो सारे कैंडिडेट को एक साथ जो है एक काम करना होगा, एक सपोर्ट करना होगा जो अभी जॉब में है। आप बोलिएगा सपोर्ट कैसे किया जाए, आखिर सपोर्ट कैसे किया जाए, तो उसके लिए भी मैं एक छोटा सा आपको उदाहरण से समझा सकता हूँ कि सपोर्ट आखिर कैसे करना है। तो निश्चित रूप से आप देखेंगे तो ये मेरा ट्विटर अकाउंट है जो ANISH KUMAR AZAD लिखा हुआ है, एक हज़ार पाँच सौ अड़तीस ट्वीट मैं किया हूँ। और निश्चित रूप से इसमें आप देखिएगा ट्विटर को खोलकर तो उसमें जो है अधिकतर जो है आपका tweet health and sanitary inspector, malaria inspector, जो भी पैरामेडिकल से रिलेटेड है उसके रिगार्डिंग ही मैं ट्वीट किया हूँ। तो सारे कैंडिडेट को क्या करना है कि ट्विटर हैंडल पर जाना है, ट्विटर लाइट हैंडल भी यूज कर सकते हैं, बहुत ईजी में एक एम बी का एप्लीकेशन है, उसको आपको रखना होगा, डाउनलोड करना होगा। और डाउनलोड करने के बाद कुछ नहीं, आप अपने शब्दों में, अपने शब्दों में आप दे सकते हैं जो भी आपको लिखना है, कैसे लिखना है मैं बता रहा हूँ। पहले एक देख लीजिए कि मैं ये पिन किया हूँ, ये जो लेटर है मैं पिन किया हूँ बिहार नगर आवास विकास आवास विभाग के संकल्प पत्र संख्या चौदह पैंतीस दिनांक पाँच मार्च दो हज़ार उन्नीस को नगर निकायों में साफ सफाई स्वच्छता से जुड़े महत्वपूर्ण पदों जैसे मुख्य स्वच्छता निरीक्षक, स्वच्छता निरीक्षक के लिए स्वीकृति प्रदान करने के बाद भी अभी तक बहाली नहीं हो पाई, कब होगी बहाली, मैं सीधा मेरा सवाल है। और मैंने जो है बिहार में नगर आवास विभाग के उनके जो अधिकारी हैं, मंत्री है, सबको मैंने ट्वीट किया, बहुत ज़्यादा मेहनत उस पर मैंने किया था। तो निश्चित रूप से उसका फल भी आप देखने को बहुत जल्द मिलेगा, ठीक है। तो अभी हम लोग बात कर रहे हैं railway health and malaria inspector, जो रेलवे का जो पैरामेडिकल जो भी पोस्ट है उसके रिगार्डिंग कि जो कैंडिडेट को टर्मिनेट किया जा रहा है उसके रिगार्डिंग आपको कैसे सपोर्ट करना है। सपोर्ट कुछ नहीं करना है, बस आपको जो है ट्विटर पे जाना है। और चूंकि उनका जो डेट है टर्मिनेशन का वो इकतीस दिसंबर मतलब थर्टी फर्स्ट ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी तक ही है। तो सारे कैंडिडेट से मैं चाहूँगा कि निश्चित रूप से कल जो है आप दस से लेकर दो, दस बजे से लेकर दस बजे सुबह से लेकर दो बजे शाम तक जितना बार ट्वीट कर सके उतना ट्वीट करके इनको सपोर्ट कर सकते हैं। जब भी आपको टाइम मिले दस से दो के बीच में जितना ट्वीट करना है आप ट्वीट करके इनको सपोर्ट करें। ट्विटर में कुछ भी नहीं करना है, बस ये करना है आपको, चूंकि रेल रेल मिनिस्टर जो हैं, ठीक है, रेलवे के जो मिनिस्टर हैं माननीय रेल मंत्री जी श्री पीयूष गोयल जी, उनका जो है ऑफिशियल अकाउंट पे ही हम लोग ट्वीट करेंगे ताकि उनकी जो हमारी बात है, जो सारे कैंडिडेट के, जो पैरामेडिकल के सारे कैंडिडेट हैं, उनका, उन, उनको तक, उन तक जो है बात हमारी पहुंच जाए। उसके लिए करना क्या है कि आपको जो है अपना ट्विटर हैंडल पे जाकर at the rate P I Y U S H Piyush G O Y A L O double F C लिखना है। जब ऐसे ही आप लिखिएगा ऑटोमेटिक उनका ऑफिशियल पेज जो है उसमें आ जाएगा, मतलब वो आपको टैग हो जाएंगे। इसके बाद अपना जो भी मन है, आप जो भी मन है सपोर्ट में कि जो इनका जो है एक्सटेंशन होना चाहिए, आप लिख सकते हैं। मैं एक सिंपल वर्ड में आपको उदाहरण दे रहा हूँ कि मैंने भी आपको आज किया है, आज करीब तीन, दो, दो बजे के तीन बजे करीब में मैंने एक, एक ट्वीट किया है, आप देख सकते होंगे, जाइएगा तो आप देख लीजिएगा। तो उसमें लिखा है मैंने कि कोविड नाइन्टीन को देखते हुए all India paramedical group C and D, देखिए डी छूटा हुआ लेकिन ग्रुप सी लिखा हूँ, डी भी आप समझ लीजिए, कि कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट को रिन्यूअल कीजिए ताकि लोगों को अच्छे स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध हो सके। तो ये एक सिंपल वर्ड में मैंने यूज किया है, आप इंग्लिश हिंदी जो वर्ड आपको इजी लगे, ठीक है, या इंग्लिश जो भी वर्ड आपको इजी लगे उससे आप कर सकते हैं। आप लेटर भी उसमें लगा सकते हैं, ठीक है, कि टर्मिनेशन का जो लेटर है आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हैं वहाँ से, और देखकर आप लेटर भी लगा सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट भी आप लिख सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन को देखते हुए, या फिर जो भी आप इंग्लिश में हिंदी में जैसे लिखना चाहें लिखिएगा। लेकिन हैशटैग जो लगाना है, हैशटैग करने का सेंस है कि at the rate P I Y U S H Piyush G O Y A L Goyal O double F C पर आपको करना है, ताकि अधिक से अधिक कैंडिडेट जो है इसको आप ये कीजिएगा, ट्वीट कीजिएगा, तो उनको जो है सपोर्ट मिलेगा। और आज वो जॉब कर रहे हैं, ठीक है, वो टर्मिनेट होकर घर बैठेंगे, फिर जब आपका भी जॉब लगेगा तो आपको भी, चूंकि कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब में, रेलवे का कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब में आपको टर्मिनेट होना है, ठीक है, लेकिन अभी कोविड नाइन्टीन है तो मानवता भी होनी चाहिए, ठीक है, मानवता भी होनी चाहिए। तो निश्चित रूप से जब आप डॉक्टर को, मैं रेलवे बोर्ड को और रेलवे विभाग को बोलना चाहूँगा कि जब आप डॉक्टर को एक्सटेंड कर दे रहे हैं, डॉक्टर का जो टर्मिनेशन जो है उसको आप एक्सटेंड कर सकते हैं, तो पैरामेडिकल जितने भी स्टाफ हैं, चाहे वो ग्रुप सी के हो चाहे डी के हो, उनको भी आप एक्सटेंड कर सकते हैं और उनका भी मेजर रोल होता है कोविड नाइन्टीन में। तो सारे कैंडिडेट से मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप ट्विटर हैंडल यूज करें और at the rate P Y U S H Piyush G O Y L Goyal O double F C इस पर जो है जितना अधिक हो सके ट्वीट करके सारे कैंडिडेट जो है, जो हमारे कंट्रेक्चुअल जो कैंडिडेट हैं, जो अभी जॉब में है, उनको सपोर्ट कीजिए। Thank you very much.